हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे channel real one Madhu blogger में। और आप सब कैसे हैं? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि बच्चों के साथ हम लोगों को कैसे बिहेव करना चाहिए और कैसे क्या उनके साथ रहना चाहिए हम लोगों को, जिससे बच्चे हम लोगों के आगे चल के बहुत ही अच्छे बन सकें। तो बच्चों को समझदार बनाना चाहते हैं तो कभी ना करें ये गलतियाँ। बच्चों को जीवन भर इससे बच्चों के जीवन पर पड़ता है बहुत बुरा असर। तो उसमें सबसे पहले है कि बच्चों पर गर्व करें, उन्हें कभी कोसे नहीं। माँ बाप बनने से ज़्यादा खूबसूरत एहसास और कोई नहीं होता। यह हर किसी की ज़िंदगी में किसी तोहफे से कम नहीं होता। आप खुद को खुशकिस्मत समझिए और बच्चों को भी एहसास दिलाइए। कुछ लोग कुछ वजहों से माँ बाप नहीं बन पाए और ये उनकी सबसे बड़ी ख्वाहिश यही रह जाती है कि काश उनकी भी कोई औलाद हो। इसीलिए कभी भी अपने बच्चों पर अफसोस ना करें और ना ही अपने बच्चों के अंदर ऐसी भावनाएँ पनपने दें। और दूसरे नंबर पर है कि कभी भी उनकी तुलना ना करें। यह एक जुर्म है एक तरीके से। आप अपने बच्चों की तुलना किसी और से करते हैं, चाहे वो आपके बच्चे के दोस्त हों या उनके अपने भाई बहन हों या और कोई हो। आपको ये समझना चाहिए कि हर बच्चा अपने आप में ख़ास होता है, हर बच्चे के अपने अलग सपने, अपनी अलग सोच हो सकती है और यह पेरेंट्स का काम है कि उनकी भावनाओं को समझें और सपनों का, उनके सपनों का सम्मान करें। नंबर तीन पर आता है कि कभी भी उन्हें कड़ी सज़ा ना दें। जो बच्चा गलतियाँ ना करे, शरारत ना करे, वह फिर बच्चा कैसा? तो और इसका मतलब यह भी नहीं है कि आप उनकी हर गलती पर आँख मूंद के भरोसा कर लें। उनको जो गलतियाँ होती हैं तो उनको बीच-बीच में आपको समझाना भी है, बट उनकी जो गलतियाँ होती हैं बचपन में तो उसमें आपको बहुत कठोर सज़ा उन्हें नहीं देनी है। बच्चों का मन बहुत ही कोमल होता है। मतलब कि मैं बोलना चाहती हूँ कि उनकी सज़ा और डांट में एक अनुपात होना चाहिए। किसी भी परिस्थिति में शारीरिक रूप से उन्हें सज़ा ना दें आप तो ज़्यादा बेटर होता है। और नंबर चार पर है कि हमेशा यह याद रखें कि आपके बच्चे की उम्र कितनी है। सबसे अहम बात यह है कि आपको अपने बच्चों की परवरिश में उनकी उम्र का ख्याल रखना चाहिए। अगर आप अपने टीन एज के बच्चे को छोटे बच्चे की तरह ट्रीट कर रहे हैं तो यह नुकसानदायक हो सकता है। उम्र बढ़ने के साथ साथ हर बच्चे को आज़ादी चाहिए होती है, इसीलिए अपने बच्चे की उम्र के हिसाब से उनकी ज़रूरतों का ध्यान रखें, उनके दोस्त बनकर रहें। और दोस्त जो होता है वो तो हर गलती पर उनके पर्दा डाल देता है, लेकिन आपको दोस्त के साथ साथ एक अच्छा इंस्ट्रक्टर भी बनना है और उन जहाँ पर वो गलती करते हैं तो उनको समझाना भी है। और नंबर पाँच पर है दूसरे की सलाह पर काम ना करें।
जब भी आप पेरेंट्स बन जाते हैं तो हर कोई अपनी सलाह देने लग जाता है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको जो कोई सलाह दे आप उसे मान लें। आपको ये समझने की भी ज़रूरत है कि हर परिवार की अपनी अलग कहानी है, अलग परिस्थितियाँ हैं और ज़रूरी नहीं है कि उनके बच्चे के लिए जो चीज़ कारगर साबित हुई हो वो आपके बच्चे के लिए भी सही हो, क्योंकि आपके बच्चे का माइंड तो अलग है, उसकी सोच अलग है, उसकी कैपेसिटी अलग है पढ़ने की। तो आप दूसरों की बात सुनिए, लेकिन अपने बच्चे के अकॉर्डिंग उनकी बातों को मानिए कि आपका बच्चा क्या चाहता है। आपके नंबर सिक्स पर है कि आपके काम आपके शब्दों से ज़्यादा बोलते हैं, मतलब जो आप प्रैक्टिकली करके दिखाते हैं वो बच्चों पर ज़्यादा प्रभाव डालता है। तो कुछ पेरेंट्स बच्चों से बहुत अच्छी अच्छी बातें करते हैं, पर वह खुद उन बातों पर अमल नहीं करते हैं। आपका बच्चा वही सीखता है जो आपको करते हुए देखता है। कुछ चीज़ें हम लोग बच्चों को नहीं सिखाते हैं, लेकिन वो अपने आप हम लोगों को देख कर सीख जाते हैं। सिर्फ देख देख कर ही बच्चा सीख जाता है। तो अपने बातचीत में, अपने व्यवहार में थोड़ी सावधानी रखें। जैसे जिन घरों में गाली देकर बात की जाती है तो वो छोटे बच्चे भी गाली सीख जाते हैं, फिर जब वो अपने दोस्तों से लड़ते हैं तो वो भी गाली देने लगते हैं। तो थोड़ा सा आपको अपने व्यवहार में भी कंट्रोल करना पड़ेगा कि अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, छोटे बच्चे बहुत जल्दी कैप्चर करते हैं बड़ों की बातों को। और नंबर सात है कि बच्चों के दोस्त जैसा, बच्चों के साथ दोस्त जैसा बर्ताव करें और उनकी हर गलती को नज़रअंदाज ना करें। मतलब दोस्त तो बनना है, मतलब मैं कहना चाहती हूँ कि आपको उनका दोस्त तो बनना है, लेकिन ये भी नहीं है कि आप उनकी हर गलती को नज़रअंदाज करें। ज़रूरत पड़ने पर उन्हें समझाएँ भी और उन्हें गलत फ़ैसले लेने से रोकें। तो जब आप उन्हें रोक रहे हो गलत फ़ैसले लेने से, तो आपको एकदम ऑर्डर नहीं करना है उनको, बहुत ज़्यादा गुस्से से आपको उन्हें नहीं रोकना है। आपको उनको उस मतलब उस रीजन्स को समझाना है कि अगर आप ये फ़ैसला लेते हो कि आप तो आपके आगे कितना बड़ा नुकसान हो सकता है। अगर वो आपको लगता है कि वो फ़ैसला सही नहीं है, तो उन्हें बहुत प्यार से और अच्छे से समझाएँ। उस वक्त को पार करना है आपको केवल, जब वो गलत फ़ैसला ले रहे हैं। कभी-कभी नासमझी में बच्चे गलत फ़ैसला लेते हैं, लेकिन आपको उस वक्त को पार कर देना है, जिससे कुछ टाइम बाद उन्हें खुद भी खुद समझ आता है कि हाँ, मेरे पेरेंट्स वो जो बोल रहे थे वो सही बोल रहे थे। और नंबर नाइन पर है कि आपको ज़रूरत से ज़्यादा प्यार नहीं करना है उनको। कभी-कभी ज़्यादा लाड़ प्यार भी बच्चों को बिगाड़ देता है, तो आपको बैलेंस में रखना है। मतलब आप उनको प्यार करिए, उनको सुरक्षित महसूस कराइए, लेकिन ऐसा भी बिल्कुल मत बोलिए कि जो तू जो चाहेगा मैं करने को तैयार हूँ। बिल्कुल ऐसा आपको नहीं करना है, जिससे जब बच्चा जो रहता है वो फिर अपने पर कभी डिपेंड नहीं हो पाता, फिर वो आप पर ही डिपेंड हो जाता है अपनी हर ज़रूरत के लिए। तो उसको समझदार बनाएं, उसको अपने पैरों पर भी खड़ा होना है, इस तरीके से आपको उसकी परवरिश करनी है।
हर टाइम अवेलेबल रहेंगे, आप हर चीज़ को उसकी ज़रूरत पूरी करेंगे तो भी ये सही नहीं है। और नंबर टेन पर है कि अपने बच्चों को घर पर बहुत ही सुरक्षित माहौल दें, उनको ऐसा, उनको घर में अच्छा लगे, उनको ऐसा ना लगे कि घर में बहुत ही कलेश का माहौल है, घर में बहुत ही अच्छा माहौल नहीं है, तो उन्हें अपने दोस्तों के यहाँ अच्छा लगने लगे, उन्हें दूसरों के यहाँ अच्छा लगने लगे, ऐसा माहौल बिल्कुल भी घर पर मत बनाइए। आपस में मम्मी पापा भी एक दूसरे से लड़ने से बचें। हर टाइम लड़ाई का माहौल बच्चे देखते हैं तो उनके मन पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है और उनका पढ़ने में भी मन नहीं लगता है। तो बात बात में होने वाली बहस से आप लोग बचें। और नंबर इलेवन पर है कि बच्चों की बातों को ध्यान से सुनें, उनकी छोटी-छोटी समस्याओं को हल कर लें। जब आप उनको ऐसा महसूस कराएंगे कि हम तुम्हारी हर समस्या को हल कर सकते हैं, सारी समस्याएं आप हमें बताइए, तो बच्चे हर बात आपको बताने पर मजबूर हो जाएंगे। और उनके, उनसे अगर कोई गलती हो जाती है तो उनको फिर डांटना नहीं है, प्यार से समझा के उनको सही रास्ते पर लाना है। और नंबर ट्वेल्व पर है, उन पर किसी चीज़ का दबाव ना डालें आप कि आपको यही करना है, आप ऐसा दबाव उनके ऊपर ना डालें जिससे उन्हें वो फिर बोझ लगने लगती है। चाहे वो जैसे पढ़ाई है, पढ़ाई में भी आप उनको थोड़ा और भी एक्टिविटीज़ करने का मौका दें, थोड़ा इधर उधर घुमा दें, थोड़ा मतलब उनको ऐसा महसूस ना हो कि ये एक हमारे ऊपर बोझ है। और जब आप उन्हें ये बात बता रहे हो कि आपको पढ़ना है, आपको ये करना है, तो उसका एक सॉलिड रीज़न भी उनको बताएं कि आपको पढ़ना है तो आपको किस लिए पढ़ना है, कि हम लोगों को आप आगे चल के हम लोगों को देख सकें, इसलिए आपको पढ़ना है, आपको अच्छी एक जॉब लेनी है। तो इस तरह से प्यार से उनको समझाना है। इसका बहुत अच्छा असर पड़ता है आपके बच्चों पर, वो भी आगे चल के एक जिम्मेदार इंसान बनेंगे। और थर्टीन नंबर पर है कि जब बच्चे खुद गलती मान लें तो फिर उन्हें ना डांटें। कुछ काम करके बच्चे डर जाते हैं, कभी तो वो नहीं बताते हैं, लेकिन कोई कोई बच्चे बता भी देते हैं कि मेरे से ये गलती हो गई है। तो आप पहले प्यार से उनकी उस गलती को सुन लें और जो भी कुछ समझाना हो नेक्स्ट डे या थोड़े टाइम बाद उनको समझा दें, लेकिन उस वक्त एक्साइट होकर बिल्कुल भी ना डांटें कि उसी में खुश हों कि हाँ उसने आपको सच बताया। अगर आप एक बार नहीं डांटेंगे तो वो आगे भी आपको हर बात सच बताएगा। तो इस चीज़ से भी आप बच्चे तुरंत ना डांटें अगर उसने कोई गलती मान ली है, उसको थोड़ा मतलब प्यार से ट्रीट कर ले। नंबर फोर्टी पर है कि उसकी हर राह पर कुछ भी कदम आप भी चलें। जैसे अगर आपने उसको कोई राह बताई है तो थोड़ा सा आपको भी चलना है। जैसे आप बचपन में अपने बच्चों को साइकिल सिखाते हैं तो कुछ टाइम तक साइकिल पकड़ते हैं जिससे मेरा बच्चा गिर ना जाए। तो ऐसे ही आपको कोई भी उसको सलाह दे रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं तो कुछ कदम आपको भी चलना है। कोई भी अच्छी हैबिट वो अपनाएगा, कुछ टाइम आप उसका साथ देंगे तो उसे अच्छा फील होगा और फिर वो आगे अपने आप चलना सीख जाएगा। तो वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much video देखने के लिए, और जो भी मेरे लिए न्यू फ्रेंड्स हों तो प्लीज़ चैनल को ज्वाइन ज़रूर कर लेना, जिससे अच्छे अच्छे वीडियो आप तक पहुंचते रहें। Okay friends, bye bye.